हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम सोर में बात करने वाला है अपना भाई आज के लिए जो मैच यहाँ से रहने वाला है प्रो कबड्डी लीग का किस किस के बीच में। एक तरफ है बंगाल वॉरियर्स, हाँ, और दूसरी तरफ है यहाँ से हरियाणा स्टीलर्स की टीम। अब क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड जो है भाई सारी चीज़ें रहती है, क्या टीम बनती है क्या नहीं, सब कुछ करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से वो भी कर लेना, और हाँ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस करना ताकि आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना करो। अब बाकी चलते हैं ज़रा अपने इस मैच के ऊपर, क्या इस मैच की प्रेडिक्शन रहती है। बट उससे पहले एक चीज़ और ज्वाइन कर लेना, वो है Telegram Channel, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाए, क्योंकि काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह जो है वो वहाँ पर भी आती है, तो मिस नहीं करनी है, ठीक है। बाकी चलते हैं अपने ज़रा मैच के ऊपर। आठ बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन। फिलहाल के लिए मैं बोलूँगा हैदराबाद में ही मैचेस हो रहे हैं। अब अगर बात की जाए हरियाणा स्टीलर्स की, भाई फॉर्म डेफिनेटली हरियाणा स्टीलर्स ने वो पहले मैच के बाद में पकड़ा है। आ, पहले में हारे थे बट उसके बाद से लगातार यहाँ से हरियाणा स्टीलर्स ने मैचेस विन किए, चार में से तीन जीत चुके हैं, मात्र एक मैच हारे हैं। और वहीं अगर बात की जाए बंगाल वॉरियर्स की, तो उन्होंने भाई दो दो मैचेस टाई खेल लिए और लगातार दो मैचेस टाई खेले। पहला मैच ये हारे थे, दूसरा मैच ये जीते, तीसरा मैच टाई खेला, चौथा मैच अगेन इन्होंने यहाँ से जो है टाई खेला। अब वैसे अभी के लिए जो अगर पोजीशन देखी जाए इनकी टेबल स्टैंडिंग्स में तो दसवें नंबर पर है और छठे पर है हरियाणा स्टीलर्स की टीम। अब हरियाणा स्टीलर्स की तरफ अगर देखें यहाँ से नज़र डालकर तो हमें राइट रेडर में देखने को मिलते हैं संस्कार मिश्रा, जो कि युवा कबड्डी में 51 मैचेस में 346 रेड पॉइंट निकाल चुके हैं और रिसेंटली जो एक मैच ये खेले थे उसमें इन्होंने पांच रेड पॉइंट्स निकाले थे, ठीक है। बस ये ध्यान रखना, राइट रेडिंग राइट रेडिंग ये करते हैं। वहीं पर हमें राइट कवर और लेफ्ट कवर पर देखने को मिल जाता है दमदार खिलाड़ी जो लगातार परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं, जहां पर एक तरफ है संजय दुल, एक मैच में दो टैकल, दूसरे में चार, तीसरे में भाई सब और परफॉर्मेंस बड़ा, छह टैकल पॉइंट इन्होंने निकाले एंड राइट कवर पर आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। वहीं लेफ्ट कवर पर रहने वाले जयदीप दहिया, जैसे ही वह इस खिलाड़ी की वापसी हुई टीम ने वापस वो जीत की राह पकड़ ली। अब पहले मैच में एक जो मैच खेले इन्होंने कम मैचेस खेले क्योंकि दूसरे के कंपैरिजन में दूसरे टीममेट्स के, तो पांच एक मैच में टैकल पॉइंट निकाले, दूसरे में इन्होंने एक टैकल पॉइंट निकाला था। लेफ्ट कवर खेलते हैं, राइट कवर पर है संजय दुल, वहीं पर राइट इन और लेफ्ट इन की जो हम बात करते हैं तो एक और जो राइट रेडर है वो है विनय, जो लगातार बढ़िया करते आ रहे हैं। रिसेंट जो मैच रहा उसमें आठ रेड पॉइंट्स उन्होंने निकाले थे, उससे पहले चार रेड पॉइंट्स थे और उससे पहले एक सुपर टेन लगाया था एंड दस रेड पॉइंट इनके नाम रहे थे। वहीं अगर लेफ्ट टेन की बात की जाए तो वहां पर है शिवम पटारे, डिसेंट परफॉर्मेंस बोल सकते हैं शिवम पटारे की तरफ से, या एक वो बोलते हैं ना कि थोड़ा सा साथ जरूर देते हुए दिख रहे शिवम पटारे, वो वाला काम चल रहा है। लेफ्ट रेडर है, पिछले में पांच रेड पॉइंट थे, उससे पहले आठ और उससे पहले इन्होंने चार रेड पॉइंट्स निकाले थे। वहीं पर अगर हम बात करें यहाँ से कॉर्नर्स के, तो भाई कॉर्नर भी बहुत बढ़िया खेलते हुए दिख रहे हैं। कॉर्नर कवर की जो जोड़ी है ना वो बढ़िया चल रही है यहाँ से। एक तरफ है मोहम्मद रेजा शादलू, जिनके ऊपर भाई शक करने की वो गुंजाइश रहती ही नहीं है, ठीक है, जहां पर एक मैच में जो पिछला मैच था उसमें थोड़ा सा परफॉर्मेंस बोल सकते हैं थोड़ा डाउन था, बट वहां भी खराब नहीं था। एक टैकल पॉइंट एक रेड पॉइंट वहां भी निकाला था। उससे पहले अगर बात की जाए तो भाई छह रेड पॉइंट और चार टैकल पॉइंट इनके नाम थे। और याद होगा जहाँ पर अगर आपने वो मैच देखा था, छह रेड पॉइंट जिसमें एक तो उन्होंने सुपर रेड कर दी थी और उससे पहले भी दो टैकल पॉइंट थे। तो लेफ्ट कॉर्नर तो यहाँ से जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। और एक चीज़ जो अभी के लिए बहुत बढ़िया चल रही है कि भाई left corner and right cover दोनों यहाँ से जो है बढ़िया खेलते हुए दिख रहे हैं। तो जो सामने वाली टीम के राइट रेडर्स रहेंगे, ठीक है, उनके लिए दिक्कतें बढ़ने वाली हैं आज के लिए, ठीक है। अब देखते हैं राइट रेडर कौन है और कौन नहीं है, बट जो राइट रेडर है उनके लिए दिक्कतें रहेंगी क्योंकि left cover, left corner right cover जो दिक्कतें देते हैं राइट रेडर को, एक्चुअली दोनों बढ़िया खेलते हुए दिख रहे हैं। एंड वहीं पर अगर जो हम लेफ्ट का सॉरी राइट कॉर्नर की जो हम बात करते हैं तो वहां पर राहुल सेठपाल लगातार एक मैच सिर्फ ये खिलाड़ी फ्लॉप हुआ है, अदरवाइज चार में से तीन मैचेस ऐसे हैं जहां पर राहुल सेठपाल ने तीन तीन टैकल पॉइंट्स निकाले, तीन तीन पॉइंट्स। तो यहाँ से कॉर्नर्स दोनों बढ़िया खेलते हुए नजर आ रहे हैं। एंड इवन मैं बोलूँगा हरियाणा स्टीलर्स का जो डिफेंस है वो बहुत बहुत ज़्यादा गजब का है। इनके रेडर्स ने और अगर कमाल कर दिया तो आज के लिए बड़ी आसानी से जो है ये टीम जीत के जा सकती है। बाकी आशीष गिल है, उसके बाद में विशाल डेट है, यहाँ से तीन मैच चौबीस रेड एक टैकल पॉइंट। रिसेंटली सब्स्टिट्यूट आए थे जहां पर दो रेड पॉइंट्स इनकी तरफ से देखने को मिले थे। उसके अलावा नेक्स्ट बात की जाए तो जयसूर्या एनएस है, युवा कबड्डी इक्कीस मैच वन एटी नाइन रेड दो टैकल पॉइंट है। एक मैच में सब्स्टिट्यूट आते हुए दिखे थे जहां पर इन्होंने दो रेड पॉइंट्स निकाले थे, लेफ्ट रेडिंग ये करते हैं। बाकी संजय धुल है, शाहिल है, विकास यादव यहाँ से आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड नेक्स्ट अगर बात की जाए बाकी स्क्वाड की, तो बाकी स्क्वाड में कौन कौन है? बाकी स्क्वाड में इनके पास में यहाँ से गनाना अभिषेक है जो कि एक लेफ्ट रेडर है। जयदीप दहिया का तो चलो हटा देते हैं, वो आ गए हैं अभी के लिए टीम में। बाकी यहाँ से विकुल लांबा, हरदीप और घनश्याम भी देखने को जो है वो मिल जाते हैं। अब कैसा इनका अभी तक का युवा कबड्डी वगैरह परफॉर्मेंस है वो आप यहाँ से पोस्ट करके स्क्रीन देख सकते हो। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स का हमने बात कर लिया। अब आते हैं जरा आगे निकलकर जो भाई दूसरी टीम है जो कि है बंगाल वॉरियर्स की टीम। तो बंगाल वॉरियर्स की तरफ देखा जाए तो आपको दिखेंगे Maninder Singh, but last match ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, एक ही सिर्फ इनके नाम यहाँ से जो है रेड पॉइंट देखने को मिला था। उससे पहले भी कोई सुपर टाइम नहीं लगा है, उससे पहले भी तीन मैचेस और तीनों में आठ आठ रेड पॉइंट्स ही देखने को मिले थे। एंड है कौन? राइट रेडर रहेंगे, जिनके सामने कौन होगा? धुल साहब होंगे और एक तरफ रहेंगे यहाँ से मोहम्मद रेजा शादलू। उसके अलावा अगर बात की जाए राइट कवर और लेफ्ट कवर की, तो फिर आपको राइट कवर में देखने को मिलते हैं मयूर कदम। पिछला मैच ज़्यादा कुछ बढ़िया मयूर कदम का नहीं रहा, जीरो टैकल पॉइंट थे, बट उससे पहले छह टैकल पॉइंट, उससे पहले तीन और उससे पहले दो टैकल पॉइंट इन्होंने निकाले थे। तो राइट कवर अब वो एक मैच से डेफिनेटली आप जज नहीं कर सकते, पहले के मैचेस इनके काफ़ी बढ़िया रहे हैं। और उसके अलावा अगर हम बात करें लेफ्ट कवर की, तो वहाँ पर थोड़ी दिक्कतें रही हैं। पिछले मैच में दो टैकल पॉइंट लेफ्ट कवर ने निकाले, उससे पहले जीरो और उससे पहले एक ही पॉइंट था। वहीं पर लेफ्ट हैंड और राइट हैंड की अगर बात करें तो आपको यहाँ से राइट हैंड पर देखने को मिलेंगे नितिन कुमार, जो कि कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि साथ अच्छा दे रहे हैं, ठीक है। अगर मनिंदर सिंह भी यहाँ से चल जाते हैं तो फिर इस टीम की भी नैया जो है थोड़ी सी पार लग सकती है। बट उस केस में अगर आप Maninder Singh as a CVC कर रहे हो तो मेक श्योर आप यहाँ से दोलिया, मोहम्मद रेजा शादलू डेफिनेटली किसी ना किसी एक पर रिस्क ले सकते हो। जीएल मिनी जीएल की टीम में, स्मॉल लीग में तो दोनों कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट बनते हैं। बाकी राइट रेटिंग अगर बात करें तो नितिन कुमार की, तीनों मैचेस अभी तक काफ़ी सही गए हैं। एक में छह रेड पॉइंट है, एक में तीन रेड पॉइंट है, एक मैच में सात रेड पॉइंट इनके नाम है। और वहीं पर लेफ्ट इन पर हमें देखने को मिलता है कामेरकर भाई, लास्ट मैच कामेरकर ने जो समा बांधा था, दस रेड पॉइंट निकाले थे और क्या ही बढ़िया रेडिंग ये कर रहे थे। उससे पहले इन्होंने टैकल से पॉइंट दिए हैं तीन, और उससे पहले पांच रेड और साथ में दो टैकल पॉइंट दिए। अब चूंकि देखो पिछले मैच में मनिंदर सिंह नहीं चले तो उस वजह से कामेरकर को बहुत ज़्यादा मौका मिला जहां पर कि वो दस रेड पॉइंट निकाल कर ले गए, ठीक है। अब बाकी अगर बात की जाए कॉर्नर्स की, तो कॉर्नर भाई इस टीम के भी बहुत बढ़िया है, क्योंकि एक तरफ है फजल अत्राचली जो आपको लेफ्ट कॉर्नर पर देखने को मिल जाएंगे, और अभी तक पिछले मैच में भी तीन टैकल पॉइंट थे, उससे पहले भी तीन, उससे पहले भी तीन और उससे पहले छह टैकल पॉइंट इस खिलाड़ी के नाम थे। एंड वहीं पर अगर मैं बात करूं यहाँ से नितेश कुमार की, तो नितेश कुमार के भी दो मैचेस शुरुआत में मैं बोलूँगा बढ़िया नहीं रहा था, शुरुआत इनकी बढ़िया नहीं हुई थी, एक टैकल और जीरो टैकल पॉइंट थे, बट जो पिछले दो मैचेस हैं उसमें दोनों ही मैचेस में चार चार टैकल पॉइंट यहाँ से निकाले हैं। तो कहीं ना कहीं ये मुकाबला थोड़ा एक वो डिफेंस की जद्दोजहद ज़्यादा देखने को मिलेगी यहाँ से, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में डेफिनेटली आप वो डिफेंस प्लेयर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। अतरा चली है, मोहम्मद रेजा शादलू है, धुल है, जयदीप दहिया रहते हैं, नीतीश कुमार है यहाँ से। बाकी अगर बात की जाए आगे तो फिर यहाँ से हेमराज है, अर्जुन राठी देखने को मिलते हैं जो एक मैच सब्स्टिट्यूट आए थे बट जीरो ही रेड पॉइंट निकाल पाए थे। सागर कुमार है, सीजन नाइन खेले थे एंड एज एन ऑलराउंडर ये खिलाड़ी है। उसके अलावा बात की जाए तो फिर विश्वास है जो कि सब्स्टिट्यूट आते हैं बट ज़्यादा अभी तक तो मतलब छः सात आठ पॉइंट तो नहीं दिखे, उतना ज़्यादा टाइम भी नहीं। बाकी चार रेड और यहाँ से एक रेड और एक रेड पॉइंट उनको मिला है, बट ये सब्स्टिट्यूट में यूज़ किए जा रहे हैं हर बार के लिए। वैभव गर्जे हैं, एक में सब्स्टिट्यूट ये भी आए थे, जीरो टैकल पॉइंट। उम्बाडंड है यहाँ से लेफ्ट कवर खेलते हैं। प्रणय राणे हैं, बारह मैच चौबीस रेड पॉइंट, राइट रेडिंग ये करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ से तो भाई आपको मंजीत देखने को मिल जाते हैं लेफ्ट कवर पर। उसके अलावा यहाँ से रुद्र गर्जे है ऑलराउंडर, यश मलिक है जो लेफ्ट कॉर्नर है, चिंग चांग है, सॉरी मिंग चांग है यहाँ से रेडर है, दीपक शिंदे पांच टैकल पॉइंट निकाले ग्यारह मैच में राइट कॉर्नर। वबाले हैं सत्रह मैचेस बत्तीस टैकल पॉइंट युवा कबड्डी में राइट कवर खेलते हैं। और बाकी आकाश दीप कुमार एंड यहाँ से आदित्य शिंदे भी है, ठीक है, आदित्य शिंदे जो लेफ्ट कॉर्नर खेलते हैं। तो ये रहती है फिलहाल के लिए भाई जो यहाँ से पूरा एक बंगाल वॉरियर्स की तरफ से स्टार्टिंग सेवन एंड सब चीज़ें। अब अगर आगे हेड टू हेड की बात की जाए तो हेड टू हेड बंगाल वॉरियर्स के फेवर में बिल्कुल नहीं है। दस में से नौ दफा हरियाणा स्टीलर्स ने जीत हासिल की है और मात्र एक ही बार यहाँ से बंगाल वॉरियर जीत पाई है। और अगर आज वापस से ये मनिंदर सिंह को मैं बोलूंगा चुप करा देते हैं तो कहीं ना कहीं जीत जो है हरियाणा स्टीलर्स की अगेन हो सकती है। अब पिछले कुछ हेड टू हेड मैचेस रहे कैसे हैं, पिछले कुछ हेड टू हेड मैचेस की अगर बात की जाए तो भाई पटना में था ये मुकाबला, जहां पर हरियाणा का स्कोर था इकतीस, बंगाल का था छत्तीस, जहां पर शिवम पटारे ने सात टच पॉइंट चार बोनस पॉइंट निकाले थे और साथ में एक टैकल भी था। वहीं विनय के छह टच पॉइंट थे, जयदीप ने उस मैच में एक टैकल पॉइंट लिया था। मनिंदर की बात की जाए तो सात टच पॉइंट और छह बोनस पॉइंट मनिंदर ने निकाले। नितिन धनकर सात टच पॉइंट और दो बोनस पॉइंट इनके नाम थे। वैभव गर्जे ने यहाँ से तीन टैकल पॉइंट निकाले थे। सात जनवरी 2024 को मैच होता है, जहां पर अगेन हरियाणा जीत जाती है। स्कोर वही यहां से इकतालीस पैंतीस का रहता है। मनिंदर अगेन यहाँ से परफॉर्म करते हुए दिखते हैं, छह टच पॉइंट दो बोनस पॉइंट उन्होंने लिए थे। उसके अलावा आदित्य शिंदे तीन टैकल, वैभव के दो टैकल थे, महारुद्र के नाम जीरो और यहाँ से विश्वास ने दो टच पॉइंट निकाले थे। एंड वहीं पर अगर दूसरी टीम से बात की जाए तो भाई विनय थे पांच टच एक बोनस पॉइंट, जयदीप दहिया यहाँ से चार tackle point, Patare as a substitute आए थे और चार टच एक बोनस पॉइंट और साथ में दो टैकल भी निकाल कर गए। तो शिवम पटारे डेफिनेटली आप देखोगे यहाँ से भाई सात टच चार बोनस एक टैकल पॉइंट पिछले साल एक मैच में था। दूसरे में अगर देखा जाए तो भाई चार टच एक बोनस और यहाँ से दो टैकल पॉइंट निकाले हुए हैं। अब बाकी अगर बात की जाए 2022 में भी हेड टू हेड मैचेस थे वैसे इनके, जहां पर भी हरियाणा ने ही जीत हासिल कर रखी है, वहां पर खिलाड़ी थोड़े कम थे, बट हाँ मनिंदर सुपर टेन नहीं कर पाए थे, पांच ही पॉइंट निकाल पाए थे। एंड उसके अलावा यहाँ से जयदीप दहिया छह टैकल पॉइंट के साथ में थे, वैभव गर्जे दो टैकल पॉइंट। एंड एक और मैच 2022 का जहां पर मनिंदर पांच सात पॉइंट थे, माफ करना, छह टच एक बोनस पॉइंट और अगेन यहाँ से जयदीप दहिया के नाम दो टैकल थे उस मैच में भी। तो कुछ अगर हेड टू हेड में आप देखो कॉमन खिलाड़ी निकालोगे ना तो आपको जयदीप दहिया का नाम जरूर देखने को मिल जाता है। बाकी आते हैं जरा की मैचअप जो आज के लिए रह सकते हैं, तो मनिंदर सिंह, नितिन कुमार, हालांकि ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है बट स्टिल यहाँ पर थोड़ा समराइज्ड फॉर्म में लिखा हुआ है। मनिंदर सिंह, नितिन कुमार, काम्बेरकर तीनों के तीनों देखो राइट रेडर है जो स्टार्टिंग सेवन में देखने को मिलेंगे और उनके सामने रहेंगे कौन, संजय धुल एंड मोहम्मद रिजा शादलू, जो कि कहीं ना कहीं दिक्कतें क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी मणिकंदन हरदीप और मणिकंदन एस भी है जो मोस्टली बेंच पर रहेंगे। और यहाँ से लेफ्ट रेडर में सिर्फ बंगाल वॉरियर्स के पास में आकाश चौहान है, तो जयदीप दहिया और राहुल सेतपाल यहाँ से रहते हैं उनके सामने। बाकी अगर बात की जाए आगे निकलकर भाई तो यहाँ से हरियाणा स्टीलर्स की तरफ से अगर हम राइट रेडर्स की बात करें तो उसमें एक तो है विनय और एक है यहाँ से नवीन रावल, ठीक है, जो कि राइट रेडर्स रहेंगे। बाकी विशाल घनश्याम, संस्कार मिश्रा, ये सब भी हैं, बट वो क्या कहते हैं ना के बेंच पर और सब्स्टिट्यूट में आपको देखने को मिलेंगे। एंड वहीं पर इनके सामने चुनौती होगी किसकी, फजल अत्राचली और मयूर कदम, जो डिफेंस है दोनों ही बहुत बढ़िया चल रहे हैं फिलहाल के लिए। एंड साथ में वैभव गर्जे भी हैं, बट चांसेस वैभव गर्जे खेलने के थोड़े कम रहेंगे। बाकी आदित्य शिंदे, यश मलिक और वबाले भी हैं। और वहीं अगर बात की जाए लेफ्ट रेडर की तो शिवम पटारे आपको देखने को मिल जाएंगे वो स्टार्टिंग सेवन में। बाकी जयसूर्या और गनाना अभिषेक भी है, बट शिवम पटारे वो स्टार्टिंग सेवन में रहेंगे। एंड उसके अलावा राइट कॉर्नर और लेफ्ट कवर बात करें तो नितेश कुमार और प्रवीण ठाकुर आज के लिए रहने वाले हैं। बाकी उम्बाडन, दीपक शिंदे, हेमराज और यहाँ से दीप कुमार भी रहेंगे। अब टीम की अगर बात करें तो टीम में देखो मैंने किस किस को रखा है। टीम थोड़ा सा कहीं ना कहीं फेवर में बनाई हुई है किसके, बैलेंस बना हुई है, किसी के फेवर में नहीं बनाई है। देखा अतरा चली है, नितेश कुमार है, संजय है, उसके बाद में सेतपाल को पिक किया हुआ है, बाकी मोहम्मद रजा शादलू हो गए, शिवम पटारे एंड काम्बेरकर। अब आप देखोगे मैंने मनिंदर सिंह को नहीं लिया है। एक तो पहली चीज़ क्रेडिट थोड़े से मैनेज करने के लिए, दूसरी चीज़ एक छोटा सा रिस्क है मनिंदर सिंह के ऊपर, उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं इस वजह से। और अगर मनिंदर नहीं चलते हैं तो फिर उस केस में काम्बेरकर बहुत बढ़िया कर सकते हैं, तो इसी वजह से कैप्टन किया है काम्बेरकर को। वाइस कैप्टन अतरा चली है, वाइस कैप्टन चाहो तो आप यहाँ से शादलू भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये जाते हैं फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो, एंड बाकी ऑल the best इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।